जय मसीह की दोस्तों, मेरा नाम पास्टर अनिल कोचर है और मैं बॉम्बे में रहकर परमेश्वर की सेवा करता हूं और धन्यवाद देता हूं पिता परमेश्वर का कि परमेश्वर की आत्मा मुझे रोज एक वचन देती है और उस वचन को मैं आप तक पहुंचाता हूं और मैं विश्वास करता हूं कि इन वचनों के द्वारा आपको आशीष मिलता होगा। मेरे लिए और मेरी सेविकाई के लिए निरंतर प्रार्थना करते रहिए ताकि मैं यूं ही सक्षम बनकर परमेश्वर की सेवा करता रहूं। आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यशायाह की पुस्तक, उसका पचासवां अध्याय और उसका चौथा वचन। वचन कहता है, प्रभु यहोवा ने मुझे शिष्य की जीभ दी है कि मैं थकितों को अपने वचन से संभालना जानूं। प्रतिदिन भोर को वो मुझे जगाता और मेरा कान खोलता है कि मैं शिष्य के समान सुनूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरी योजना अद्भुत है परमेश्वर, तूने हमें रचा है अपनी समानता, अपने स्वरूप में। दोस्तों, यहां पर वचन हमें क्या बताता है कि परमेश्वर ने हमें जब चुना है तो परमेश्वर ने हमें शिष्य का, शिष्य की भूमिका निभाने के लिए धरती पर रखा है। भले हम उसके पुत्र हैं, भले हम उसके चुने हुए हैं, लेकिन वो चाहता है कि एक शिष्य के रूप में हम इस धरती पर रहें। और शिष्य का काम क्या होता है? शिष्य का काम यह होता है कि पहले वो ज्ञान अर्जित करे, पहले उन, उन सब ज्ञान को जो परमेश्वर का ज्ञान है खुद के जीवन में अपनाए, खुद के जीवन में अपनाकर उसके अनुसार चले, फिर वो उस ज्ञान को दूसरों को बताए। धन्यवाद, क्योंकि वो ज्ञान जो परमेश्वर का है वो थकितों को आशीष देता है, वो हारे हुओं को जिता देता है, वो भूखों को रोटी देता है। वो ज्ञान हमें आशीष देने के लिए ही स्वर्ग से उतरा है और उस ज्ञान को देने के लिए परमेश्वर ने हमें चुना है। तो दोस्तों, हमें उस ज्ञान को, परमेश्वर का ज्ञान को हमें दुनिया तक पहुंचाना है। कब और कैसे? शिष्य के रूप में। जब हम शिष्य के रूप में उसे सुनेंगे और जब हम अपने ऊपर उस ज्ञान को लागू करेंगे। दोस्तों, अगर हम Bible देखें तो परमेश्वर ने अपने बारह चेलों को चुना और बारह चेलों को उन्होंने शिक्षा दी और बारह चेलों को उन्होंने शिष्य के रूप में देखा। लेकिन क्या बारह के बारह लोगों ने, बारह के बारह शिष्यों ने उस ज्ञान को अपने जीवन में उतारा? नहीं। दोस्तों, अगर हम देखें, उस दृष्टांत को देखें जब लकवे का मरीज पतरस के घर में आता है और चार लोग उसको चारपाई पे उठा के लेके जा रहे हैं, लेकिन किसी ने भी, कोई भी शिष्य उनमें से उठा नहीं, किसी भी शिष्य, किसी भी शिष्य ने रास्ता नहीं बनाया कि हम उस लकवे के मरीज को अपने घर में ले। सब स्वार्थी रूप में, स्वार्थ भरकर उस ज्ञान को यीशु मसीह के संग बैठे हुए थे ताकि वो यीशु मसीह का और ज्ञान और आशीष पा सके। लेकिन वो लकवे का मरीज पतरस की छत पर गया और उसने खोल किया, उसने होल किया और वो उसके नीचे से परमेश्वर यीशु मसीह के सामने आया। हालेलुया। दोस्तों, बरतिमाई अंधा जो कि यीशु मसीह का नाम जानता था, यीशु मसीह को जानता था और बैठा हुआ था यीशु मसीह के इंतजार में। जैसे ही उसने सुना कि भीड़ जा रही है और भीड़ के, भीड़ के साथ कौन है? यीशु मसीह। वो चिल्लाने लगा कि यीशु मसीह है दाऊद के संतान, मुझ पर दया कर, मुझ पर दया कर। लेकिन वही वही शिष्य उसको भगा रहे थे, उसको भगा रहे थे, उसको पीछे नहीं आने दे रहे थे, उसको कह रहे थे रुक जा, शांत रहे, क्यों चिल्ला रहा है। लेकिन जैसे यीशु मसीह ने सुना कि कोई मुझे चिल्ला रहा है और यीशु मसीह उससे मिलना चाहते थे, तब शिष्य उसे, उस अंधे को परमेश्वर के पास लेकर आए। तो दोस्तों, हमें शिष्य तो बनना है, लेकिन शिष्य के रूप में हमें उस आशीष को, उस ज्ञान को पूरी तरीके से पहले अपने जीवन में उतारना है, ताकि हम वो योग्यता, उस वचनों को सुनाने की योग्यता अपने अंदर ला सकें और दुनिया के लिए आशीष का कारण बन सकें। बहुत जरूरी है, क्योंकि दोस्त ये कहता है प्रतिदिन, वो चाहता है कि प्रतिदिन भोर को वो मुझे, हमें कौन जगाता है? परमेश्वर। हमारे कान को कौन खोलता है? परमेश्वर। अब ये हमारी ड्यूटी है, ये हमारा दायित्व है कि हम उस कान को जिसने परमेश्वर ने खोला है उसको कैसे उपयोग करते हैं। हालेलुया। हम अपने जीवन को कैसे उपयोग करते हैं, हम अपने जीवन को कैसे देखते हैं। मेरे भाई, मेरी बहन, ये जरूरी है कि जब हम मसीह में हैं तो हमें अपने जीवन को किस तरीके से देखना है, किस तरीके से नापना है और कैसे परमेश्वर के योग्य चाल चलनी है। तो आइए दोस्तों, मैं आप सबके लिए प्रार्थना करना चाहता हूं कि सुनने वाले हर भाई बहन के लिए मैं आशीष मांगता हूं, सुख मांगता हूं कि परमेश्वर इनकी बुद्धि खोल और तूने जो शिष्य के रूप में इनको चुना है ताकि ये शिष्य के रूप में उस ज्ञान को ग्रहण कर सके और तेरा ज्ञान दुनिया तक पहुंचा सके। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपके पुत्र यीशु मसीह के नाम से करते हैं। मैं।